नमस्कार दोस्तों तो आज हम लोग बनाने वाले हैं राजस्थान की भरवा मिर्च, या फिर इसे वहाँ पर मिर्ची का साग भी बोला जा जाता है, या फिर इसको हम लोग मिर्ची का अचार भी बोल सकते हैं। देखिए, इसके लिए मैंने बीच में से चीरा लगाकर सारे बीज मिर्ची के निकाल दिए हैं और अब हम तड़का तैयार करेंगे जो हमको इसका भरवा तैयार करना है अंदर भरने के लिए। वो उसके लिए मैंने एक टेबल स्पून ऑयल लिया, उसमें जीरा जीरा डाला और ऊपर से आधा कप मैं उसमें बेसन डाल के इसे हमें बिल्कुल लो फ्लेम पर अच्छे से रोस्ट कर लेना है। बहुत आसानी से बहुत ही बढ़िया डिश रहती है, किसी भी सब्जी के साथ में भी हम इसे सर्व कर सकते हैं या डायरेक्टली ऐसे भी इससे पराठे खाए जा सकते हैं। अब जो है मैंने इसमें पिसा हुआ धनिया, एक टेबल स्पून लाल मिर्च जैसा आप खाना पसंद करें वैसा, अमचूर पाउडर एक छोटा चम्मच और सॉल्ट डालकर, और आखिरी में बाइंडिंग के लिए ये बहुत इंपॉर्टेंट है, अगर आप आलू डालोगे तो इसका जो बाइंडिंग होती है ना वो बहुत अच्छे से हो जाती है। वो डालकर अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इस पूरे मिश्रण को हम लोग हमारी मिर्ची के अंदर अच्छे से फिल कर लेंगे। हम सारी मिर्चियों को इसी प्रकार से तैयार कर लेंगे। ये बहुत बढ़िया रेसिपी है, बहुत आसानी से बन जाती है। अगर हम लोग हमारे घर में कोई गेस्ट आते हैं तो प्लेट में जो हमें हमारी अलग वैरायटीज़ बनानी होती है उसमें ये बहुत शानदार काम करती है, नहीं तो डायरेक्टली भी इसे खाया जा सकता है। अब देखिए, हमें ना इसे हल्का शैलो फ्राई करना है, तो आप अगर तेल कम में कम तेल में करना चाहें तो कम में करें, ज़्यादा में करना चाहे तो ज़्यादा में। मैंने यहाँ पे चार टेबल स्पून ऑयल लिया है और इसको मैं अच्छे से दोनों हर साइड से जो है मैं इसे तल लूँगी, शैलो फ्राई कर लूँगी। तो देखिए, मैंने इसको अच्छे से डाल दिया है और अब जो है हम इसको ढक कर करीबन एक मिनट के लिए छोड़ देंगे। ये मैंने इसको ढक दिया। अब एक मिनट के बाद में मैं इसे फिर से ओपन कर रही हूँ और ओपन करने के बाद में हम इसे फिर से पलट देंगे ताकि ये हर तरीके से हर साइड से बढ़िया तरीके से सिक जाए। ये देखिए, बहुत ही टेस्टी लगता है, पराठे के साथ भी रोटी के साथ में भी इसका स्वाद जो है बहुत ही लाजवाब आता है। देखिए, फिर से मैंने इसको ढक दिया और एक मिनट के लिए लिड को कवर कर दिया। फ्लेम जो है वो मीडियम फ्लेम है और ये देखिए इस तरीके से हम इसे अच्छे से सब साइड से बना लेंगे। और जो बचा हुआ मिश्रण है, जिस समय हम मिश्रण बना डाल रहे होते हैं मिर्ची में, आखिरी में थोड़ा सा हमें बचा लेना है ऊपर से डालने के लिए, because ये टेस्ट को और भी ज़्यादा बढ़िया बना देता है। ये देखिए, इस तरीके से डाल देंगे और अच्छे से सबको आपस में मिक्स कर लेंगे। ये मैंने मिक्स कर लिया और ये हमारी शानदार बढ़िया भरवा मिर्च बनकर तैयार है। आप सब भी इसे ज़रूर बनाइएगा, ट्राई करिएगा। अगर रेसिपी अच्छी लगी तो इसे लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को शेयर करें। Thank you. जय हिंद, जय भारत।